जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक और Relation की भर्ती के बारे में, जो कि दोस्तों दिसंबर 2020 में होने वाली है और इसके जो दोस्तों ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हैं वो स्टार्ट हो चुके हैं। तो मैं आपके लिए बताता हूं दोस्तों कि कोविड नाइन्टीन की वजह से अभी जो भी रिलेशंस भर्ती हो रही हैं उनके जो डॉक्यूमेंट हैं वो सेंटर्स, मतलब जो भी सेंटर्स भर्ती कर रहे हैं वो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन मांग रहे हैं। मतलब ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन सेम बीआरओ की जैसे नहीं है, उसमें थोड़ा सा चेंज है। तो वो मैं आपके लिए पूरी जानकारी देने वाला हूँ। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो में आपको ए टू जेड डिटेल्स बताने वाले हैं इस भर्ती से रिलेटेड, कौन से सेंटर में भर्ती है, कौन कौन सी ट्रेड्स की भर्ती है, आपके लिए ए टू जेड डिटेल्स देने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो ये भर्ती दोस्तों जो है वो है 58 गोरखा रेजिमेंट सेंटर में, ठीक है। 58 गोरखा रेजिमेंट सेंटर में ये भर्ती है दोस्तों। ये भर्ती जो है वो शिलोंग में है। तो गोरखा रेजिमेंट जो है वो शिलोंग में है। शिलोंग कहाँ पर है दोस्तों? मेघालय में। ऑल इंडिया भर्ती है दोस्तों। अगर आपके पास में रिलेशन सर्टिफिकेट है तो आप किसी भी रिलेशन है आपका, जैसे मान लीजिए आपके पापा या भाई एएससी में है, एएमसी में है, या फिर एएडी में है, या फिर और भी किसी इन्फेंट्री रेजिमेंट में है, तो आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो भर्ती है वो recruitment rally under unit headquarter quota, मतलब रिलेशन की भर्ती है और सोल्जर जीडी की, ठीक है। यहाँ पर सोल्जर जीडी की भर्ती होनी है दोस्तों। उसके बाद में आप यहाँ देख सकते हैं ये ट्रेड्स का नाम दिया गया है और कौन-कौन इसमें भर्ती में शामिल हो सकते हैं वो भी दिया गया है, ठीक है। ये जो दोस्तों भर्ती है वो 23 दिसंबर 2020 से होनी है, 23 दिसंबर 2020, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपके यहाँ पर सोल्जर जीडी की पोस्ट है, पोस्ट है Indian domicile Gorkha and Nepal domicile Gorkha, मतलब आप इंडिया या फिर नेपाल कहीं के भी हैं तो आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों state being covered, all state oblique UT of India, all zone of Nepal, मतलब आप सभी को पता होना चाहिए दोस्तों कि जो भारत का गोरखा रेजिमेंट है इसमें जो भर्ती होती है दोस्तों, इसमें इंडिया और नेपाल दोनों के कैंडिडेट्स को भर्ती किया जाता है, ठीक है।
ये दोस्तों बिल्कुल ओरिजिनल नोटिफिकेशन है। मेरा एक दोस्त है 58 GTC में, जिससे मैंने आपके लिए ये जो नोटिफिकेशन है उससे मंगाई हुई है, ठीक है। तो ये बिल्कुल ओरिजिनल नोटिफिकेशन है, मैं इसका साइन भी आपको दिखाऊंगा, ये किसने साइन किया हुआ है, पूरी जानकारी आपको देंगे, ठीक है। उसके बाद मैं आपको सबसे बड़ी बात जो मैं बता दूं, आज तक आपको किसी ने नहीं बताई होगी कि जो गोरखा रेजिमेंट में जीडी की भर्ती होती है उसमें दोस्तों जो हाइट ली जाती है वो ली जाती है आपकी 157 सेंटीमीटर। तो मतलब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये जो हाइट है वो क्लर्क से भी कम है। नॉर्मल जो क्लर्क की भर्ती होती है उसमें 157 सेंटीमीटर हाइट नहीं ली जाती, उसमें भी one sixty two centimetre height ली जाती है। लेकिन यहाँ पर दोस्तों आपकी 157 सेंटीमीटर हाइट ली जाएगी। एज लिमिट आपकी सेम होगी दोस्तों, साढ़े सत्रह से इक्कीस साल, और सोल्जर जीडी आपकी कैटेगरी है। वेट आपका 48 केजी और आपका चेस्ट 77 से बयासी सेंटीमीटर होना जरूरी है। उसके बाद में आपको दोस्तों क्लास टेंथ पास होना जरूरी है विद 45% मार्क्स के साथ में, किसी भी सब्जेक्ट में 33% मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए, ठीक। उसके बाद हम चलते हैं दोस्तों यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। यहाँ पर schedule of recruitment is as under, तो रिपोर्टिंग डेट ऑफ कैंडिडेट्स 1 से 5 दिसंबर 2020 है दोस्तों। आप 1 से 5 दिसंबर 2020 के बीच में गोरखा रेजिमेंट सेंटर शिलोंग मेघालय में रिपोर्ट करनी होगी। उसके बाद में आपके दोस्तों क्वारंटीन किया जाएगा 17 days from the date of reporting, मतलब आपके लिए फिर 17 दिन के लिए वहाँ पर क्वारंटीन किया जाएगा। क्वारंटीन करने के बाद में आपका जो है वो और टेस्ट लिए जाएंगे। तो 17 डेज मतलब 1 से 5 तारीख तक आपको रिपोर्ट करनी है गोरखा रेजिमेंट सेंटर में भर्ती के लिए, पूरे डॉक्यूमेंट्स लेके। उसके बाद में आपको 17 दिन का क्वारंटीन किया जाएगा। उसके बाद में आपका दो दोस्तों पीएफटी होगी, मतलब फिजिकल फिटनेस टेस्ट, वो 23 और 24 दिसंबर 2020 के लिए किया जाएगा। उसके बाद में details of document check and preparation of RMDS 25 से 29 दिसंबर 2020 और मेडिकल एग्जामिनेशन आपका हो जाएगा दोस्तों 30 दिसंबर 2020 के बाद में। कॉमन एंट्रेंस एग्जाम यानी कि आपका रिटन एग्जाम जो होगा दोस्तों वो 31 जनवरी 2021 के लिए कराया जाएगा, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स होगी दोस्तों। उसके बाद में हम चलते हैं आपको एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ पर लेके चलते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे उसके बाद में यहाँ पर एक और लेटर निकलता है 5 सितंबर 2020 के लिए, सेम 58 गोरखा रेजिमेंट सेंटर ने ये भी निकाला हुआ है, ठीक है। अब इसमें इन्होंने क्या बताया है वो आपके लिए बता दें, ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ कि further to 58 GTC letter number 31 अगस्त, जो 31 अगस्त का लेटर मैंने आपके लिए दिखाया ऊपर, ये बोल रहे हैं कि उसके आगे मतलब इसमें कुछ अमेंडमेंट है, इसलिए इन्होंने 5 सितंबर को लेटर फिर से निकाला। आप देख सकते हैं 31 अगस्त का लेटर है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे इन्होंने नेक्स्ट जो है वो एक लेटर भी निकाला है।
तो 58 GTC ने 5 सितंबर के एक नेक्स्ट दोस्तों दूसरा लेटर निकाल दिए, जिसमें उन्होंने क्या बताया है मैं आपको बता देना चाहता हूँ। जिसमें उन्होंने बताया है दोस्तों to, to conduct smooth, to ensure smooth conduct of the recruitment rally during the ongoing situation of COVID-19 pandemic, the following methodology will be adhered to. तो इसमें कुछ ज़्यादा नहीं है, यहाँ पर उन्होंने बोला है दोस्तों कि आपकी जो डॉक्यूमेंट्स हैं जो भी भर्ती के, जैसे आपकी क्लास टेंथ के सर्टिफिकेट हो गए, passing certificate and admit card, उसके बाद में आपका दोस्तों डोमिसाइल ऑब्लिक नेटिविटी सर्टिफिकेट हो गया, उसके बाद में गोरखा कास्ट सर्टिफिकेट, उसके बाद में relationship certificate issued by the record office. ये जो आपके डॉक्यूमेंट्स हैं दोस्तों, इनके लिए आपको प्री वेरिफिकेशन के लिए इस ईमेल आईडी पे भेजना होगा, तभी आप वहाँ पर रिपोर्ट कर पाएंगे। तो 58 GTC यह ईमेल आईडी है दोस्तों, 58 GTC UHQ दिसंबर 2020 at the rate Gmail dot com. तो इस ईमेल आईडी पर आपके लिए अपने ये जो फॉलोइंग डॉक्यूमेंट्स हैं जो मैंने आपको बताया, ये 1 नवंबर से 5 नवंबर 2020 के बीच में भेजने अनिवार्य होंगे, तभी आप क्या है इस भर्ती में शामिल हो पाएंगे। ठीक है, अगर आपको ईमेल आईडी नहीं दिख रही है तो ये जो नोटिफिकेशन है इसको मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर दोस्तों अपलोड कर दूंगा। आप हमारे टेलीग्राम चैनल ShivaOnlineClasses से जाकर इस नोटिफिकेशन के लिए डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही था। अगर कुछ और होगा तो मैं आपको बता देता हूँ। हाँ, आपके लिए एक चीज़ बताना ज़रूरी है कि आपकी जो एज लिमिट, चलो एक चीज़ और बता देता हूँ, आपकी जो एज लिमिट है वो मिनिमम 23 जून 2003 से मैक्सिमम तेईस बारह दो हज़ार सॉरी उन्नीस सौ निन्यानवे के बीच में होनी चाहिए। मतलब आपकी जो एज लिमिट है दोस्तों, वो डेट ऑफ बर्थ है वो मिनिमम 23 जून 2003 से मैक्सिमम 23 से बारह नवंबर तेईस से बारह सॉरी तेईस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस सौ निन्यानवे के बीच में होनी चाहिए, तभी आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। ठीक है, एक चीज़ जो है दोस्तों आपको बता दें कि मैंने आपको बताया था कि ये जो लेटर किसने साइन किया हुआ है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो ये हैं दोस्तों Rahul, Rahul Ghoshal, lieutenant colonel, enrolling officer for commandant. ठीक है, इन्होंने ये लेटर साइन किया। अब ऊपर वाला लेटर भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि वो लेटर किसने साइन किया है, जिससे आपको दोस्तों कंफर्म हो जाएगा। ये देखिए सेम नाम है, Rahul Ghoshal, lieutenant colonel, enrolling officer for commandant. तो ये जो दोस्तों भर्ती है इसके बारे में आपको पूरी की पूरी जानकारी दे चुका हूँ। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।